Hi guys, welcome to this session and uh, it's a level one session. इससे पहले कि ये सेशन शुरू करूँ मैं और मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। काफ़ी दिन हो गए हम लोग हम लोग यानी मैं आपको वर्ड्स का लिस्ट जो है, वर्ड्स का जो लिस्ट है उस पर कोई भी वीडियो नहीं बनाता हूँ। तो आज से मैं क्या करूँगा कि वर्ड्स के लिस्ट पे भी वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बोला है कि ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, काफ़ी हेल्पफुल है। और जिन लोगों से मैंने फीडबैक लिया है उन लोगों ने भी बोला है कि अगर वर्ड्स का कोई लिस्ट रहे इस तरीके का तो काफ़ी अच्छा रहेगा। So I will go ahead and I will do that. So आज से हम लोग करेंगे क्या, लेवल वन का एक वीडियो, ठीक है, जो लेवल वन के स्टूडेंट्स हैं और लेवल वन का ही वर्ड्स रिवीजन, इनके लिए ये काम है। और लेवल टू का जो वीडियो मैं बनाता हूँ उसके साथ लेवल टू के वर्ड्स, जो बच्चे भी अभी लेवल वन के लिए हैं, जिन्होंने अभी शुरू किया है, जो अभी बिगिन कर रहे हैं, वो लेवल टू के वीडियोस ना देखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ना देखें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है ना। So without wasting much time let me move ahead to the headlines and once this video is posted, इसके आधे घंटे के अंदर में ही दो दूसरा वीडियो है वो आ जाएगा <clears throat> वर्ड्स का। ऑलराइट, अभी देखो इनका चेहरा देखो, रिया चक्रवर्ती क्या कह रही है देखो जरा। रिया टू सुप्रीम कोर्ट, मतलब रिया सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को ये क्या कह रही हैं, considerable amount of state interference in Sushant case. तो सबसे पहले तो ये वर्ड देख लो आप, I N T E R inter, और उसके बाद F E R E interfere. Interfere का मतलब होता है हस्तक्षेप करना, और ये तो बहुत कॉमन वर्ड है, हम लोग बोलते भी हैं मेरे मामले में इंटरफेयर मत करो। इंटरफेयर का मतलब हस्तक्षेप करना, और इंटरफेयरेंस जो यहाँ पे लिखा है इंटरफेरेंस, ये क्या हो गया, हस्तक्षेप। तो ये नाउन हो गया और इंटरफेयर करना वर्ब हो गया। अब देखो कंसिडरेबल अमाउंट, अमाउंट का तो मतलब आप जानते ही हैं, कंसिडरेबल अमाउंट। अब देखो कंसिडर, कंसिडर करना मतलब किसी चीज़ पर विचार करना, किसी चीज़ को ध्यान में रखना, ओके। जब कोई भी अमाउंट कंसिडरेबल होता है मतलब वो बड़ा अमाउंट होता है, ठीक है ना। क्या है कंसिडर करना मतलब ध्यान में रखना। अब मान लो कि आपके पास पाँच लाख रुपए हैं, ठीक है ना, उसमें से पाँच सौ इधर उधर चल गए तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि पाँच सौ कहाँ चला गया, तो आपके ध्यान में नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि एक छोटा अमाउंट है। लेकिन अगर आपके पास पाँच लाख है, ठीक है ना, और आपने इसमें से पचास हज़ार कहीं चला गया, तो ये जो अमाउंट है ये हमेशा आपके ध्यान में रहेगा। इसी ऐसी ही चीज़ होती है कंसिडरेबल, मतलब ज़्यादा।
तो रिया ने सुप्रीम कोर्ट को क्या बोला कि बहुत ही ज़्यादा इंटरफेरेंस हो रहा है स्टेट का, किसका? स्टेट का, सुशांत के केस में, सुशांत के केस में। अभी देखो व्हाइट हाउस के नज़दीक क्या हुआ है, man shot near White House, मतलब मैन को गोली मार दी गई व्हाइट हाउस के नज़दीक। आप ये देखो इनका फ़ोटो अगर आप देखोगे तो ज़रूर पहचानते होगे आप इनको। ये हैं डॉक्टर प्रणब मुखर्जी। कल भी इनके बारे में हमने डिस्कस किया था और ज़रा देख लो कि क्या हो रहा है इनके साथ। एक्स प्रेसिडेंट्स कंडीशन, भूतपूर्व प्रधान, अ, राष्ट्रपति का कंडीशन, स्टिल, स्टिल मतलब अभी तक, बताया ना मैंने। एक दिन मैं इन सारे वर्ड्स का ही वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, जैसे स्टिल हो गया, अनटिल हो गया, टिल हो गया, फॉर हो गया, तो आपको दिखाऊंगा उस दिन डिटेल में कि क्या इनका मतलब है। फिलहाल इसको देखते हैं। Ex president's condition still critical, critical का मतलब अभी भी उनकी हालत कैसी है, नाजुक बनी हुई है। Alright, alright, so we have looked at this news and now let us look at this news which is related to Jammu and Kashmir. Center allows 4G, centre ने 4G services को, जो 4G आप यहाँ यूज़ करते हैं, उसको अलाउ कर दिया है। किस चीज़ पे? ऑन ट्रायल बेसिस, ट्राई करने के लिए, ट्रायल के आधार पे ही अभी शुरू किया है। और कहाँ? इन जम्मू एंड कश्मीर। किस चीज़ के बाद? 15 अगस्त के बाद। ओके, जरा इसके नीचे हम देखेंगे क्या लिखा है। Limited action access, limited access, ये जो वर्ड है इस पे ध्यान दो, A double C E double X. जब भी आपको किसी चीज़ को एक्सेस मिलता है ना, तो आपको उस चीज़ को यूज़ करने की छूट मिल जाती है, आपको वहाँ जाने की छूट मिल जाती है, ठीक है ना। जहाँ भी आपका एंट्री है वहाँ आपका एक्सेस है, जहाँ आपकी पहुँच है वहाँ आपका एक्सेस है, ठीक है ना। और जो चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं उस चीज़ का आपके पास एक्सेस है। तो अभी फोर जी का कैसा एक्सेस मिलेगा इनको? Limited action, limited access, limited access मतलब बहुत बड़े लेवल पे नहीं मिलेगा, पूरा एक्सेस नहीं मिलेगा, लेकिन लिमिटेड मिलेगा। अभी आप देख लो यहाँ पे क्या हो रहा है। ओके, आपको दिख गया होगा। और नीचे में देखो क्या लिखा है, Jammu and Kashmir police personnel. आपने देख लिया ये वर्ड फिर से। रिहर्स, क्या कर रहे हैं वो? रिहर्सल कर रहे हैं, रिहर्सल। अब ये जो वर्ड है मैं लिख देता हूँ उसको, R E H E A R S E, rehearse. Rehearse का मतलब तो आपको पता ही है, तो रिहर्स करना ये एक वर्ब हो जाता है। और जब रिहर्सल कह देंगे, रिहर्सल कह देंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो एक नाउन हो जाएगा। और देखो, अ, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रिहर्सल चल कहाँ रहा है, एक मैदान में चल रहा है। हिंदी में आप क्या बोलोगे, एक स्टेडियम में चल रहा है। और यहाँ क्या है, at, at mini stadium, ahead of, किस चीज़ से पहले, इंडिपेंडेंस डे से पहले। तो आपने एट का इस्तेमाल एक बार फिर से देख लिया।
Okay, now let me look at this news. Daughters to get equal inheritance in property. अब इनहेरिट करने का मतलब क्या होता है? इनहेरिट, इनहेरिट करने का मतलब जो आप अपने पूर्वजों से मिलता है, जो आपको, आप उसको क्या करते हैं? इनहेरिट करते हैं, ठीक है ना। इसका हिंदी एग्जैक्टली अभी मैं भूल रहा हूँ। इनहेरिट करना मतलब आपके पापा के, आपके दादाजी के पास ज़मीन थी, वो आपके पिताजी के पास आई, पिताजी से आपके पास आई, तो आप उस ज़मीन को क्या कर रहे हैं? इनहेरिट कर रहे हैं। इसी तरह अगर कोई क्वालिटी है जो आप अपने पेरेंट्स से ले रहे हैं या ग्रैंड पेरेंट्स से आपको मिला है, तो उस क्वालिटी को भी आप इनहेरिट कर रहे हैं, ठीक है ना। इनहेरिटेंस, इसका मैं अभी एग्जाम हिंदी भूल रहा हूँ, क्या बताऊँ। तो आपको इतनी बात तो समझ गई, समझ में आ गया। Doctors to get equal inheritance मतलब डॉक्टर्स को मिलेगा अब इक्वल इनहेरिटेंस, ठीक है ना, इन प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी में बराबर की भागीदारी, इनहेरिटेंस मिलेगा। अभी क्या होता है कि बहुत लोग मतलब डॉटर्स को प्रॉपर्टी में इनहेरिटेंस नहीं मिल पाता है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि डॉटर्स को इक्वल इनहेरिटेंस मिलेगा। अभी आप देखो यहाँ पे क्या लिखा है, फेयरवेल कैप्टन। फेयरवेल कैप्टन मतलब किसी को तो हम विदाई दे रहे हैं। आप इस फोटो में देखोगे जरा तो लगेगा कि कोई पुलिस वाले हैं जो अब नहीं रहे, जो शहीद हो गए, या कोई तो इस तरह का आदमी है जिसको विदाई दी जा रही है। अब जरा देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पुलिस पर्सनल, देख लो इसको, पे गन सल्यूट, गन सल्यूट दे रहे हैं, पे कर रहे हैं, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था कि ट्रिब्यूट, ट्रिब्यूट का मतलब श्रद्धांजलि, और श्रद्धांजलि को हम लोग क्या करते हैं, पे करते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, police personnel gun salute pay कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, गन सैल्यूट पे कर रहे हैं। To wing commander retired Deepak Sathe, किसको, दीपक साठे। अब ये विंग कमांडर मतलब इंडियन एयरफोर्स का ये एक पोस्ट है, काफ़ी बड़ा पोस्ट है, दीपक साठे। और दीपक साठे कौन थे? The pilot in command, the pilot in command of the Indian Air India Express plane that crashed in Kozhikode last week. मतलब पहले तो ये इंडियन एयरफोर्स में काम करते थे एज अ विंग कमांडर, जब वहाँ से इन्होंने रिटायरमेंट लिया तो ये एयर इंडिया में पायलट बन गए, ठीक है ना। तो इसलिए इनको गन सल्यूट दिया जा रहा है। और क्या है, during his funeral ceremony, during his funeral ceremony, तो आपका तो फ्यूनरल का मतलब आपको पता है अंतिम संस्कार, और सेरेमनी का समारोह।
अब देखो, एट विक्रोली क्रेमेटोरियम, क्रेमेटोरियम मतलब शमशान घाट, C R E M A T E, cremate. Cremate का मतलब मैंने आपको बताया ही था, दाह संस्कार करना। जैसे हिंदूज में जैसे हम लोग डेड बॉडी को बर्न करते हैं, दैट इज कॉल्ड क्रिमेशन। देखो आगे लिख, इसीलिए उस जगह को क्या बोलते हैं, क्रेमेटोरियम बोलते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा है, he was cremated with state honours, पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनको क्या कर दिया गया, क्रिमेट कर दिया गया। जरा इसके नीचे का लाइन देखो आप, सचिन पायलट से रिलेटेड एक न्यूज़ है और इसलिए मैं इसको आपको बता रहा हूँ क्योंकि इसमें एज का यूज़ है। सचिन पायलट से रिलेटेड न्यूज़ है और इसमें एज का यूज़ है। अभी आपने कल न्यूज़ में देखा होगा कि पायलट बोल रहे हैं कि अब मेरी नाराज़गी दूर हो गई है और अब मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा वैसा। एज पायलट रिटर्न्स मतलब पायलट के लौटने के साथ ही, पायलट जब लौट रहे हैं तो और क्या हो रहा है, गहलोत सेज, गहलोत कह रहे हैं कि विल हियर ग्रीवांसेस, हम उनकी शिकायतों को सुनेंगे। आप ये वर्ड देख लो भाई, G R I E V A N C E, grievance. Grievance का मतलब शिकायत, ठीक है ना, ग्रीवांस का मतलब शिकायत। और शिकायतों का क्या किया जाता है, हिंदी में निवारण किया जाता है, निवारण। आई होप कि आपको ये मतलब पता हो। निवारण मतलब शिकायतों को दूर किया जाता है, उनको सोल्यूशन ढूंढा जाता है। यही जो निवारण है, यही निवारण, ग्रीवांस का जो निवारण करते हैं, शिकायतों का जो निवारण करते हैं, इसी को हम लोग क्या लिखते हैं इंग्लिश में, रिड्रेस। ग्रीवांस को हम लोग हिंदी में निवारण करते हैं, इंग्लिश में रिड्रेस करते हैं। Alright, now let me show you this news कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इंडिया के सीएम्स को क्या कहा है, चीफ मिनिस्टर्स को क्या कहा है कि इफ टेन स्टेट्स बीट कोविड, अगर दस स्टेट्स कोविड को हरा देते हैं, इंडिया कैन विन। ऑलराइट, और कल आपने देखा होगा न्यूज़ में काफ़ी आ रहा था, रशिया लॉन्चेज वैक्सीन। देखो वैक्सीन को भी क्या कर दिया, लॉन्च कर दिया। ऑलराइट, अभी आप यहाँ देखो नीतीश कुमार क्या लिखा है, Nitish Kumar at a meeting, यहाँ इन अ मीटिंग भी लिख सकता था और एट अ मीटिंग भी लिख दिया है, तो दोनों ही चीज़ें सही है। और इन्होंने क्या कहा है, हेल्प अस, हम लोगों को मदद करो किस चीज़ में, रैंप अप टेस्टिंग मोर। और रैंप अप का मतलब आपको पता है किसी भी चीज़ को बढ़ाना। ओके, अभी आप देखिए एक साहब थे राहत इंदौरी, आपने उनको बहुत देखा होगा, उनकी बहुत famous, uh, poet song writer Rahat Indori, ठीक है ना। आप, अ, फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे आपने ये भी देखा होगा, बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये राहत इंदौरी के ही शेर का वो है, क्या है, बुलाती है मगर जाने का नहीं, जो आपने बहुत देखा और बहुत हँसते हैं इस पर। तो ये इन्होंने ही लिखा था, इन्होंने ही गाया था इसको, इन्होंने ही। तो उनके बारे में क्या लिखा है, रेनाउंड उर्दू पोएट। रेनाउंड मतलब जिनको माना हुआ, माने हुए उर्दू पोएट, रेनाउंड। जो भी, जो भी लोग रेनाउंड हैं वो माने हुए हैं, प्रतिष्ठित लोग हैं। आप इस वर्ड को लिख लेंगे, renowned Urdu poet song writer Rahat Indori dies. Okay, बुलाती है मगर जाने का नहीं। अभी देखो इधर आपको दिखाता हूँ, कल ये न्यूज़ भी काफ़ी चल रहा था कल न्यूज़ में कि, अ, यूपी में कोई लड़की थी जो अमेरिका में पढ़ रही थी, वहाँ से आई थी और उसको छेड़छाड़ कर रहे थे कुछ लोग और हैरास कर रहे थे और उसको पीछा करने लगे, वो दौड़ी और उसका एक्सीडेंट हो गया। She is now no more. देखो क्या लिखा है, UP woman dies in accident. किन, किन का मतलब उसके रिश्तेदार, एलेज, क्या आरोप लगा रहे हैं, एलेज का मतलब मैंने आपको बताया आरोप लगाना, एलेज हैरासमेंट मतलब उसको लोग परेशान कर रहे थे। Alright, now let us look at this news. अभी मैंने आपको एक दिखाया था कि केरला में भी इडुकी एक जगह है जहाँ पे क्या हो गया था, लैंडस्लाइड हो गया था। अभी आपको देखो क्या लिखा है इसमें, इन लैंडस्लाइड डेब्रीज, और मैंने आपको डेब्रीज का मतलब बताया है, डेब्रीज का मतलब मलबा, और डेब्री कभी होता नहीं है। ये वर्ड आपको इसी तरह दिखेगा, तो ये मत सोचिएगा कि इसमें एस लगा हुआ है तो ये कोई प्लूरल है या कोई और चीज़ है। डेब्रीज बिल्कुल ऐसा ही दिखेगा आपको। इन लैंडस्लाइड डेब्रीज मतलब भूस्खलन के मलबे में, two dogs search for their best friends. दो डॉग्स किन के लिए सर्च कर रहे हैं, अपने सबसे अच्छे दोस्तों के लिए। ऑलराइट, तो आप देख रहे हो कितने सारे वर्ड्स रिवाइज हो रहे हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, आप अगर म-, मेरे क्लास के स्टूडेंट नहीं हैं, मेरे कोचिंग के स्टूडेंट नहीं हैं, तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। आपको कोई फीडबैक है, आपकी कोई शिकायत है, वीडियो में कोई अच्छी चीज़ नहीं लग रही है, आप चाहते हैं कोई और चीज़ ऐड हो, तो you can tell me about that in the comment box. आप उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। ओके, अभी आप देखो क्या लिखा है यहाँ पे, बिहार लैग्स हाँ भाई, L A G, L A G, lag का मतलब पीछे रहना, आपको मैंने बताया है, lag behind, don't lag behind, तो मतलब डू नॉट, पीछे मत रहो। Bihar lags in R T P C R test, R T P C R test में बिहार क्या है, पीछे रह रहा है। Centre asked to increase capacity, और सेंटर क्या बोल रहा है, इसकी क्षमता बढ़ाइए, कैपेसिटी मतलब क्षमता। अभी देखो मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, क्या लिखा है, preparing for the D day. ये जो जितने भी बिहार पुलिस के ये जवान हैं ये इंडिपेंडेंस डे के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, इंडिपेंडेंस डे फिफ्टींथ अगस्त, ओके। लेकिन यहाँ पे डी डे क्यों लिखा है? जब कोई भी इम्पोर्टेंट दिन होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं डी डे। मान लो आप किसी चीज़ के लिए तैयारी कर रहे हैं और वो जो दिन है उसी दिन आपको अपनी सारी तैयारी दिखा देनी है। Suppose that you prepared for one year for a bank PO exam. अब बैंक पीओ एग्जाम के लिए आपने एक साल तैयारी किया, एक साल तैयारी को दिखाने के लिए आपको एक साल नहीं मिलेगा, बस एक दिन में दो घंटे मिलेंगे। अगर आप इसमें दिखा पाए तो सही है, नहीं दिखा पाए तो फिर अगले साल आइएगा। तो ये होता है डी डे। और ज़रा देखो क्या लिखा है, बिहार पुलिस पर्सनल, फिर से यहाँ आपने देखा मेडिकल के पर्सनल हैं, पुलिस के पर्सनल हैं, आर्मी के पर्सनल हैं। ऑलराइट, अब now let us look at a very very okay, it's not a very important news, लेकिन इसमें कुछ वर्ड्स हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Six x-ray technicians sacked for, sacked for forgery. अब देखो ये जो वर्ड है फोर्जरी, ये इतना कॉमन हो गया है कि गाँवों में भी लोग बोलते हैं कि फोर्जरी कर रहा है। फोर्जरी कर रहा है मतलब कुछ गोरख धंधा कर रहा है, कुछ गलत काम कर रहा है, ठीक है ना। तो जरा हम देखते हैं कि आखिर फोर्जरी का मतलब क्या होता है। सबसे पहले तो ये देख लो कि सिक्स एक्सरे टेक्नीशियंस को सैक कर दिया गया, एस ए सी के सैक कर दिया गया मतलब बर्खास्त कर दिया गया, किस चीज़ के लिए, फोर्जरी के लिए। सबसे पहले ये देखो F O R G E, मैंने बताया था कि फोर्ज का मतलब क्या होता है। आपने देखा है लोहार को कैसे काम करता है, आप उसको कोई भी लोहा लेके दो, पहले वो उसको गर्म करता है, उसको लाल करता है और उससे दूसरे दूसरे शेप्स बना देता है, ठीक है ना। या फिर तो उसी चीज़ को हम लोग फोर्ज बोलते हैं। अब ये तो लोहार की बात हो गई। मान लो कि आपको एक नकली पासपोर्ट चाहिए, तो जो नकली पासपोर्ट में आपके लिए एकदम ध्यान से बारीकी से जो चेंजेस करेगा, तो ऐसे को हम लोग क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को फोर्ज करना। अगर कोई डॉक्यूमेंट का नकली डॉक्यूमेंट बनाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि डॉक्यूमेंट को फोर्ज कर दिया, और इस पूरे प्रोसेस को क्या कहते हैं, फोर्जरी। सो आई होप कि आपको ये याद रहेगा।
Now let me move to the second page और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ एक और चीज़। कल हम लोगों ने एस एच जी के बारे में पढ़ा था। S H G self help group. क्या? सेल्फ हेल्प, खुद अपनी मदद करते हैं। तो आप देखें कभी-कभी फिल्मों में आप देखते होंगे या ऐसे भी आ, औरतों का एक ग्रुप होता है या मर्दों का भी एक ग्रुप हो सकता है और वो एक छोटा सा बिजनेस खुद चला रहे हैं और पांच औरतें या दस औरतें हैं उसमें और वो मिल के एक बिजनेस चला रही हैं। तो ऐसी चीज़ों को हम लोग सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलते हैं। सरकार इसको बहुत, गवर्नमेंट इसको बहुत प्रमोट करना चाहती है, क्योंकि इससे क्या होता है कि आप सेल्फ रिलायंट बनते हैं, आप खुद अपने ऊपर डिपेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो एक दिख रहा है आपको मास्क बन रहा है यहाँ पे, और क्या लिखा है, women prepare mask, face mask for needy. For needy मतलब जिनको ज़रूरत है, जिनको नीड है। अगर आपको नीड है तो आप कैसे हो जाएंगे, नीडी हो जाएंगे। तो वुमेन क्या है, फेस मास्क प्रिपेयर कर रही है। अब जरा देखो नीचे ऊपर में क्या लिखा है, S H G is roped in. ये लाइन को गौर करो, आर ओ पी ई, रोप का मतलब तो होता है रस्सी। किसी को जब भी, भी हम रोप इन करते हैं, देख लो रोप इन करते हैं तो उसकी सेवाओं का हम इस्तेमाल लेते हैं, किसी काम में उसको इंक्लूड करते हैं। जैसे अगर मैं लिखता हूँ government has roped in, has roped in fifty doctors, ठीक है ना, क्या फिफ्टी डॉक्टर्स, इसका मतलब गवर्नमेंट ने फिफ्टी डॉक्टर्स को बुलाया है, मंगाया है, बहाल किया है उनकी सेवाएं लेने के लिए। तो एसएचजी को रोप इन किया गया है, मतलब इनकी सेवाएं लेने के लिए कहा गया है। समझ रहे हो? मान लो एक आदमी को एक किसी काम को करने में पांच आदमियों की ज़रूरत है, तो रस्सी से चार आदमियों को बांध दिया, जो पांचवा जिसको रोप इन कर लिया मतलब उसको भी शामिल कर लिया। तो रोप इन का मतलब आपको समझ में आ गया, ये एक फ्रेजल वर्ब है रोप इन। जब आप रोप इन करते हैं तो किसी की सेवाएं लेते हैं, उसको इंक्लूड करते हैं, उसको बहाल करते हैं, उसको नौकरी पर रखते हैं, इस तरीके की चीज़। S H Gs rope in, rope in किए जा रहे हैं किस चीज़ के लिए? मास्क बनाने के लिए, पॉलिंग स्टाफ के लिए। पॉलिंग स्टाफ मतलब जो चुनाव में स्टाफ होंगे उनके लिए मास्क बनाना है, तो एस एच जीज को रोप इन किया गया है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, ऐसी औरतें जो हैं, सिर्फ औरतें ही नहीं, मतलब ऐसे जो ग्रुप होंगे उनको बोला गया है कि आप क्या करो, मास्क बनाओ। अब ऐसे करने से क्या होगा कि बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां तो पैसा कमा रही हैं, प्रॉफिट कमा रही हैं, लेकिन इन औरतों का क्या होगा? तो सरकार इनको भी थोड़ा-थोड़ा काम देती है कि लो आप भी थोड़ा-थोड़ा काम करो और आप भी अपना इनकम बढ़ा लो। Alright, so that was it. अभी हम एक और देखते हैं न्यूज़।
Party's alliance only with BJP, KC Tyagi. KC Tyagi क्या कह रहे हैं कि पार्टी का अलायंस किसके साथ है? बीजेपी के साथ है। और आपको पता है कि अलाई का मतलब साथी और अलायंस, अलायंस का मतलब गठबंधन। Okay, now let me show you one more thing here. यहाँ पे अब मैं आपको कुछ ऐसे सेंटेंसेस दिखाऊंगा जिसमें कि मैं आपको सिर्फ वर्ड्स दिखाऊंगा कि ये वर्ड्स हमने किया है कि नहीं, सिर्फ रिवाइज करने के लिए। सिचुएशन रिमेन्स ग्रिम, आप ये वर्ड कर चुके हैं। ग्रिम का मतलब दयनीय। और क्या दिखा दूं आपको? हाँ, एक चीज़ और दिखाता हूँ। DM to seek recovery, DM to seek recovery from officials in the dock. DM to seek मतलब कि डीएम मांग करेंगे, डीएम मांग करेंगे किस चीज़ का? रिकवरी का। किससे? जो ऑफिशियल्स इन द डॉक हैं, देख लो, in the dock. In the dock का मतलब कटघरे में होना। इन द डॉक का मतलब क्या हो गया? कटघरे में होना। और आपने वो फिल्मों में देखा होगा कि जज साहब के सामने कोई मुजरिम आता है तो ऐसे एक कटघरे में खड़ा होता है, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं इन द डॉक। आप इन द डॉक को बिल्कुल याद रखिएगा, भूलिएगा मत। एक न्यूज़ मैं आपको और दिखाता हूँ, टाइम थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, अदरवाइज़ न्यूज़ तो बहुत होते हैं और बहुत सारी चीज़ें होती है बताने के लिए। Notorious criminal four aides arrested. Criminal कैसा था? नटोरियस था। हिंदी में कैसे न्यूज़ को क्या लिखते हैं? कुख्यात लिखते हैं ना, कुख्यात। तो कुख्यात क्रिमिनल और उसके चार साथी एडे, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है, उसके चार साथी क्या हुए? गिरफ्तार किए गए। Alright, now very quickly, very quickly, बहुत ही जल्दी जल्दी मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, लेकिन शायद मैं दिखा नहीं पाऊँगा। तो आज का वीडियो यहीं पे, अ, ओवर करता हूँ मैं। And please keep sending your feedbacks. आपके फीडबैक सुन के अच्छा लगता है और मैं वो सारी चीज़ें जो आप चाहते हैं उसको मैं इंक्लूड करना चाहता हूँ। थोड़ा आज का सेशन शायद स्लो हो गया। All right guys, so take care, have a nice day, bye bye.